तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है ना, उसका पार्ट 14 है, यानी कि चौदहवां पार्ट है, जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर 14 के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है, समझ कर सबसे पहले आप लोग अपने हिसाब से आंसर दीजिएगा, फिर मेरे आंसर से मिला लीजिएगा कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं, और लास्ट में आप अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आप लोग अपने हिसाब से कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए। ठीक, तो चलिए, और आंसर मैं आप लोग को सही बताऊँगी, उसी के साथ उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सही आंसर याद करते चलना है। ठीक, तो चलिए।
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए यहाँ पर चैप्टर का नाम ऑलरेडी लिखा हुआ है खेती, जो कि एक नज़्म है। ठीक, तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि नज़्म खेती के शायर कौन है, यानी कि ये जो नज़्म है, कविता है खेती, इसके शायर कौन है, लिखने वाले कौन है। तो देखिए ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन ए में है अली सरदार जाफरी, बी में है अकबर इलाहाबादी और सी में है ज़फ़र कमाली, डी में है अमीक हनफी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही ऑप्शन है option number D Amiq Hanafi. Option number D is your right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। दूसरा सवाल है कि खेती की हैयत क्या है, यानी कि खेती नाम का ये जो नज़्म है, कविता, ये किस टाइप का नज़्म है? क्या ये एक पाबंद नज़्म है? ऑप्शन ए में है पाबंद, बी में है आज़ाद, क्या ये एक आज़ाद नज़्म है? क्या ये तनकीद नज़्म है, यानी कि तनकीदी है? और डी में है कोई नहीं, मतलब इनमें से कोई नहीं है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, आज़ाद नज़्म है। ये जो खेती नाम का नज़्म है ना, ये एक आज़ाद नज़्म है, इस पर किसी भी तरह की पाबंदी नहीं है। ठीक, तो option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि और बढ़ने के मवाक़े भी हमें देता है वक्त, यह मिसरा किस नज़्म का है? तो ये आप लोगों को बताना है, ये जो लाइन है और बढ़ने के मवाक़े भी हमें देता है वक्त, ये लाइन किस नज़्म से लिया गया है, किस कविता से लिया गया है? तो देखिए ऑप्शन ए में है मेरा सफ़र, बी में है गुफ्तगू, सी में है खेती और डी में है बरक़ कलीसा। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, आप हमें फटाफट बताएं। इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, खेती नज़्म से लिया गया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर फोर है कि सब्ज़ को ज़र्रे बनाने की इजाज़त हमें कौन मरहमत करता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर आप लोगों को मालूम होगा क्योंकि मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब मैं चैप्टर पढ़ा रही थी। तो अगर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तब आप लोगों को मालूम नहीं होगा। <laughs> ठीक है, और अगर आप चैप्टर पढ़े हैं तो इसका आंसर पता है क्या होगा? इसका चैप्टर होगा ऑप्शन नंबर ए, वक्त। ठीक, वक्त जो है ना वो सब्ज़ को ज़र्रे बनाने के मौके इजाज़त देता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर पाँच की तरफ कि नज़्म खेती का मरकज़ी किरदार कौन है। ये जो नज़्म खेती है कविता, इसका मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर कौन है, किसके ऊपर ये खेती नाम का नज़्म लिखा गया है। तो देखिए ऑप्शन ए में है खेती, बी में है मौसम, सी में है वक्त और डी में है सूरज। तो इसका सही जवाब होगा, आप लोगों को लग रहा होगा कि खेती होना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, वक्त। वक्त पर ये खेती नाम का नज़्म लिखा गया है कि जिस तरह आ, किसान जो है ना खेती, अपने खेत में खेती करता है, फसल बोता है और वक्त जो है ना क्या करता है, समय के साथ वो खेत में जो फसल होता है धीरे धीरे बढ़ता है। उसके बाद से एक वक्त ऐसा आता है कि वो फसल तैयार हो जाता है और लास्ट में उसको काट लिया जाता है। उसी तरह हम लोग, जिस तरह किसान का खेती फसल होता है, उसी तरह वक्त की खेती हम लोग हैं, हम इंसान हैं, ठीक है। वक्त हमें फलने फूलने का मौका देता है, हम बच्चे से बूढ़े होते हैं, जवान होते हैं, फिर बूढ़े होते हैं और एक ऐसा वक्त आता है कि हम लोग मर जाते हैं, हमारा इंतकाल हो जाता है, हमारी मौत हो जाती है, ठीक है। तो हम मतलब हम लोग किसकी खेती है, वक्त की खेती है। तो यही बात इस नज़्म में बताया गया है और आप लोग को मालूम होगा क्योंकि मैं आप लोग को ऑलरेडी चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ। अगर नहीं पढ़े हैं तो आप लोग जाकर पढ़ लीजिए, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है class twelfth Urdu new session दो हज़ार बाईस तेईस के नाम से प्लेलिस्ट सेव। अगर चैप्टर पढ़े रहेंगे तो इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आप लोग सही सही दे सकेंगे, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सिक्स की तरफ कि अमीक हनफी का असल नाम क्या है, इनका रियल नेम बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है अब्दुल अब्दुल रहमान हनफी, बी में है अब्दुल गफूर हनफी, सी में है अब्दुल अजीज़ हनफी और डी में है अब्दुल कादिर हनफी। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C Abdul Aziz Hanafi. Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। सवाल नंबर सेवन है कि अमीक हनफी की पैदाइश कब हुई, इनकी पैदाइश कब हुई, डेट बताना है, इनफैक्ट आप लोग को सन बताना है, ठीक। तो ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ अट्ठारह, बी में उन्नीस सौ बीस, सी में उन्नीस सौ छब्बीस और डी में उन्नीस सौ अट्ठाईस। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ अट्ठाईस में अमीक हनफी की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं फटाफट सवाल नंबर एट की तरफ कि अमीक हनफी कहाँ पैदा हुए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वी वी आई लगाकर आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, वी वी आई समझते हुए, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, अमीक हनफी अमीक हनफी की पैदाइश हुई थी कहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर बी मियो छावनी में हुई थी इनकी पैदाइश। आगे बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ कि अमीक हनफी किस मज़ामीन से एम ए किए, ये आप लोग को बताना है, किस सब्जेक्ट से वो एम ए किए थे यही बताना है। तो ऑप्शन ए में है तारीख़ और सियासत, बी में है रियाजी और तारीख़, सी में है सियासत और रियाजी और डी में है उर्दू और रियाजी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए तारीख़ और सियासत। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर टेन है कि अमीक हनफी मध्य प्रदेश के किस ज़िले में पैदा हुए, तो वो ज़िला का नाम था, एक मिनट ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए में है वज़ीरकोट, बी में है सिमराला, सी में है तंदूर, नहीं नहीं यहाँ पर <laughs> यहाँ पर इंदौर रहना चाहिए, यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, गलती से तंदौर <laughs> लिखा गया है, बट कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर इंदौर रहेगा, ठीक। ऑप्शन नंबर सी में है इंदौर और डी में है लाहौर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इंदौर, ठीक। इंदौर में पैदाइश हुई थी अमीक हनफी की। तो देख रहे हैं एक ही सवाल घुमा कर पूछा है आपसे, ये पूछ सकता है कि अमीक हनफी की पैदाइश कब हुई थी, तो आप लोगों को डेट बताना होगा कि उनकी पैदाइश उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुई है, या फिर अगर ये भी पूछ सकता है कि अमीक हनफी कहाँ पैदा हुए, तो ऑप्शन में मियो छावनी ना देकर आप लोगों को क्या दिया रहेगा, इंदौर दिया रहेगा, तो आप लोग को इंदौर टिक करना है। ठीक, तो ये सारा चीज़ आप लोग को याद रखना होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि अमीक हनफी का पहला मजमुआ कौन है। पहला मजमुआ यानी कि पहला किताब, अमीक हनफी द्वारा लिखा हुआ पहला किताब का नाम आप लोग को बताना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी वीवीआई समझते हुए आप लोग अभी के अभी याद कर लीजिए। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन ए में है गर्दवारगी, बी में है चारागर, सी में है आसारुल सनादीद और डी में है संग पैराहन। तो इसका भी आंसर आप लोग को मालूम होगा। और ये मैं चैप्टर पढ़ा रही थी ना, तो इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोग को बताई थी कि अमीक हनफी का पहला मजमुआ यानी कि पहला किताब का नाम याद रखना है आप लोगों को। पहला किताब का नाम है संग पैराहन, यानी कि option number D is right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर ट्वेल्व है कि अमीक हनफी के उस्ताद का नाम क्या था, टीचर का नाम बताना है। तो ऑप्शन ए में है कली कलीम अली खान, ठीक, और बी में है रजब अली खान, सी में है सईद अली खान और डी में है वज़ीर अली खान। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर, एक मिनट रुक जाइए, हाँ, ऑप्शन नंबर बी रजब अली खान। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर थर्टीन, फटाफट इसको आप लोग पढ़िए मेरे पढ़ने से पहले। सवाल नंबर थर्टीन है कि दर्ज ज़ैल में से कौन अमीक हनफी का नज़्म नहीं है। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें अमीक हनफी का लिखा हुआ नज़्म यानी कि कविता नहीं है। ठीक, तो ऑप्शन ए में है शोले की शनाख्त, बी में है, एक मिनट यहाँ पर डी गलती से लिखा गया, ऑप्शन ए में है शोले के शनाख्त और बी में है सिंदबाद, सी में है शहज़ादा और डी में है सूरतुल नाकूस। तो इसका सही जवाब क्या होगा, फटाफट आप हमें बताएं। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, शोले के शनाख्त जो है ना ये अमीक हनफी का लिखा हुआ नज़्म नहीं है। बाकी सिंदबाद, शहज़ादा, सूरतुल नाकूस ये इनका लिखा हुआ नज़्म यानी कि कविता है, बट शोले के शनाख्त नहीं है। तो option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है कि दर्ज ज़ैल में से कौन अमीक हनफी की तनकीदी किताब है। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि यानी अमीक हनफी का लिखा हुआ तनकीदी किताब कौन सा है। तो ऑप्शन ए में है शोले के शनाख्त, बी में है शेर चीज़ देगरस्त और सी में है ए एंड बी दोनों, यानी कि शोले के शनाख्त और शेर चीज़ देगरस्त ये दोनों, और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब आप लोग को मालूम हो जाएगा option number C, A and B दोनों, शोले के शनाख्त और शेर चीज़ देगरस्त ये दोनों किताब जो है ना अमीक हनफी की लिखी हुई तनकीदी किताब है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अमीक हनफी ऑल इंडिया रेडियो में किस ओहदे से सबक दोश हुए? अमीक हनफी जो है ना ऑल इंडिया रेडियो में किस पोस्ट से रिटायर हुए थे, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है स्टेशन डायरेक्टर, बी में है प्रिंसिपल, सी में है स्टेशन मास्टर और डी में है स्टेशन इंचार्ज। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक मिनट, ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए इसका, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन है। क्वेश्चन नंबर 15 का ए होना चाहिए, हाँ स्टेशन डायरेक्टर होना चाहिए। Option number A is right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 कि अमीक हनफी का इंतकाल कहाँ हुआ? अमीक हनफी का इंतकाल हुआ था दिल्ली में। Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। सवाल नंबर 17 कि अमीक हनफी की वफ़ात कब हुई, उनकी मौत कब हुई थी? ऑप्शन ए में 1985, बी में 1986 और सी में 1987 और डी में 1988। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, आप हमें फटाफट बताएं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी 1988। ठीक, आगे बढ़ते हैं। ये लास्ट सवाल है आप लोगों का। सवाल है कि झूमने सॉरी झूमने देता है सूरज की किरण की हमदमी में, मिसरा किस नज़्म से लिया गया है? ये जो लाइन है झूमने देता है सूरज की किरण की हमदमी में, ये लाइन किस नज़्म, किस कविता से लिया गया है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number C, option number C is right answer.
तो ये था चैप्टर नंबर 14 का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मज़ा आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक लाइक नहीं किए तो, और उसके बाद से चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।